इस मॉड्यूल के अंदर हम Speciation के कॉन्सेप्ट के बारे में पढ़ेंगे कि Speciation क्या है और ये कैसे होती है और Speciation की कॉज क्या है। तो सबसे पहले Speciation क्या है? Speciation का मतलब है formation of a new species, यानी एक स्पीशीज़ से नई स्पीशीज़ का बनना, ये Speciation कहलाती है। समटाइम एक स्पीशीज़ के जो मेंबर्स हैं वो किसी वजह से मेन पॉपुलेशन से हट जाते हैं, किसी बैरियर की वजह से सेपरेट हो जाते हैं और एक लंबे अरसे तक वो मेन पॉपुलेशन से सेपरेट रहते हैं। दोनों जो पॉपुलेशंस हैं उनमें इंडिपेंडेंट चेंजेस होती रहती हैं और एक बहुत लंबे अरसे के बाद एक वक्त आता है कि ये दोनों पॉपुलेशन एक दूसरे के साथ इंटरब्रीड भी नहीं कर पाती और नतीजा ये होता है कि ये दोनों जो पॉपुलेशंस हैं ये डिफरेंट स्पीशीज़ के अंदर कन्वर्ट हो जाती हैं। लेकिन Speciation जो है ये एक बहुत लंबा प्रोसेस है। ऐसा नहीं है कि एक स्पीशीज़ जो है चंद सालों के अंदर एक नई स्पीशीज़ के अंदर कन्वर्ट होती है, इसके लिए हज़ारों साल चाहिए होते हैं। Speciation को हम दो कैटेगरीज के अंदर डिवाइड करते हैं। पहली कैटेगरी है एनाजेनेसिस। एनाजेनेसिस से क्या मुराद है? एनाजेनेसिस के अंदर एक स्पीशीज़ ट्रांसफॉर्म हो जाती है एक नई स्पीशीज़ के अंदर, यानी एक पहले से किसी जगह पे एक पॉपुलेशन मौजूद थी, आहिस्ता आहिस्ता इस स्पीशीज़ के अंदर चेंजेस आई और इन चेंजेस के नतीजे में ये स्पीशीज़ एक नई स्पीशीज़ के अंदर कन्वर्ट हो गई। यहाँ पे क्योंकि ट्रांसफॉर्मेशन हुई है, एक स्पीशीज़ दूसरी के अंदर कन्वर्ट हुई है, लिहाजा जो पहले स्पीशीज़ थी वो नई स्पीशीज़ के अंदर कन्वर्ट हो गई। यहाँ पे नेट जो नंबर ऑफ स्पीशीज़ है उसके अंदर कोई इंक्रीज नहीं आया, इससे डाइवर्सिटी के अंदर कोई इंक्रीज नहीं आया। इसके मुकाबले में अगर हम दूसरी टाइप को देखें क्लैडोजेनेसिस, तो क्लैडोजेनेसिस के अंदर एक स्पीशीज़ स्प्लिट होती है और दो डिफरेंट स्पीशीज़ के अंदर कन्वर्ट होती है। यानी यहाँ पे क्लैडोजेनेसिस के अंदर जो पेरेंटल स्पीशीज़ है वो भी मौजूद रहती है और उससे आगे मज़ीद स्पीशीज़ इवॉल्व होती हैं। क्लैडोजेनेसिस के नतीजे में डाइवर्सिटी के अंदर इंक्रीज आता है और नंबर ऑफ स्पीशीज़ भी इंक्रीज होती हैं। अब Speciation की कॉजेज़ क्या है, क्यों Speciation होती है? थ्री मेजर कॉजेज़ जो Speciation के अंदर कंट्रीब्यूट करती हैं, इसमें पहली जो कॉज है वो है ज्योग्राफिकल आइसोलेशन। ज्योग्राफिकल आइसोलेशन से मुराद है कि एक कंटिन्यूस पॉपुलेशन थी, किसी वजह से ये कंटिन्यूस पॉपुलेशन दो हिस्सों में बट गई।
फॉर एग्जांपल एक कंटिन्यूस पॉपुलेशन सी किसी वजह से एक फॉर एग्जांपल एक मोटरवे बना, इस मोटरवे की वजह से मोटरवे के दोनों साइड की जो पॉपुलेशंस हैं वो एक दूसरे से सेपरेट हो गई। एक लंबे अरसे तक ये पॉपुलेशन सेपरेट रही, इनके अंदर चेंजेस आती रहीं, म्यूटेशंस होती रहीं, अकुमुलेट होती रहीं। नतीजा ये हुआ कि एक लंबे अरसे के बाद ये दोनों स्पीशीज़ एक दूसरे से इतनी ज़्यादा डिफरेंट हो गई कि अल्टीमेटली ये डिफरेंट स्पीशीज़ के अंदर कन्वर्ट हो गई। ऐसा इस व, उस वक्त होता है जब दो पॉपुलेशंस जो किसी वजह से सेपरेट हो गई हैं उनमें जीन फ्लो ना हो रहा हो, क्योंकि जब तक जीन फ्लो होता रहता है, माइग्रेशन होती रहती है, ऑर्गेनिजम्स ब्रीड करते रहते हैं, उस वक्त Speciation के चांसेस नहीं होते। Speciation उसी वक्त पॉसिबल होती है जब जीन फ्लो रिड्यूस हो जाए। सम टाइम ये भी होता है कि ज़रूरी नहीं कि ये हंड्रेड परसेंट जीन फ्लो स्टॉप हो, कहीं ना कहीं हल्का फुल्का जीन फ्लो चलता रहता है, उसके नतीजे में भी Speciation हो सकती है, क्योंकि दो पॉपुलेशन में हंड्रेड परसेंट जीन फ्लो स्टॉप नहीं होती, लेकिन जीन जीन फ्लो अगर ज़्यादा है फिर Speciation के चांसेस बहुत कम होंगे। इसी तरीके से बिहेवियरल आइसोलेशन, दो पॉपुलेशंस का बिहेवियर चेंज हो जाता है। फॉर एग्जांपल बहुत सारी स्पीशीज़ ऐसी हैं बर्ड्स के अंदर जिसके अंदर जो कोर्टशिप बिहेवियर है उसके अंदर सॉन्ग्स का डिस्प्ले होता है। कुछ स्पीशीज़ ऐसी हैं जिसके अंदर डांसिंग बिहेवियर शो किया जाता है। तो जो डांसिंग बिहेवियर वाली जो मेल अपने मुतलका फीमेल को रिकग्नाइज करते हैं मेटिंग के लिए, इसी तरीके से सॉन्ग वाले सॉन्ग को रिकग्नाइज करते हैं। तो यहाँ पे क्योंकि बिहेवियर की वजह से दो जो पॉपुलेशंस हैं वो डिफ़र कर रही हैं, तो एक लंबे अरसे तक अगर ऐसा ही होता रहे तो एक वक्त आएगा कि ये जो मेंबर्स हैं ये सिर्फ आपस में ही ब्रीड कर सकेंगे, दूसरी पॉपुलेशन के मेंबर के साथ ब्रीड नहीं करेंगे और ये दो डिफरेंट स्पीशीज़ बन जाएंगी। इसी तरीके से रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन, Speciation के लिए रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन का होना बहुत ज़रूरी है। जब तक स्पीशीज़ के मेंबर आपस में इंटरब्रीड करते रहते हैं उस वक्त तक स्पीशीज़ डिफरेंट नहीं बन सकती। अगर किसी वजह से दो पॉपुलेशंस आपस में ब्रीड नहीं कर पाती, ऑल्दो कि उसके अंदर बैरियर मौजूद नहीं है, लेकिन उनके दरमियान में कोई डिस्टेंस इतना ज़्यादा है कि एक पॉपुलेशन के मेंबर दूसरे पॉपुलेशन के मेंबर के साथ ब्रीड नहीं करते, ऑल्दो कि इनके अंदर पोटेंशियल मौजूद है, ये ब्रीड कर सकते हैं, लेकिन लंबे अरसे तक अगर ये आपस में इंटरब्रीड नहीं कर पाते तो हो सकता है कि एक वक्त ऐसा आए ये दोनों पॉपुलेशन एक दूसरे से इतनी ज़्यादा डिफरेंट हो जाएं कि आने वाले वक्त के अंदर ये दोनों पॉपुलेशन डिफरेंट स्पीशीज़ के अंदर कन्वर्ट हो जाएं।